हुआ फ्रेन्ग षवागत है आपका सुलूचना की रसोई मैं तो आज मैं बना रही हुँ हो चटपती मिर्च की अचार अब ही गर्मी की स Jeep नवासलना तो यह स्या ले आई हूँ अंदर और इसको मैं सारा मिर्च को डंटल निकाल लेती हूँ शारे मिर्च का जब डंटल निकल जाएगा इस तरह से दिखिए इस तरह से निकाल के रख लेना है और मिर्च हमेशा आप एकदम फ्रेश लीचे इस तरह गला नहीं होना चाहिए तो मेरा सारा मिर्च मैंने डंटल तोड लिया अब मैं इसे चीरा लगा के दो भागों मैं काट लूग। मिर्च यहां थोडा मोती और चोटी वाली है आप चाहे तो छोटी है तो तो यह थोड़ा मेरा अलग टाइब का है तो इस तरह से देखिए इस तरह मैं काट लेती हूं कोई भी मिर्च का अचार बनाई है यह बहुत ही स्वादिष्ट बनती है तो इस तरह से मेरा सारा मिर्च भी मैं देखिए काट लिए और चत्तिवी मसाले मैं एक दो चमच में गा और शोव को सिल्वटने सिल्वटे पर पीष लूगी तो चलिए यह मेरा मैं पीष के त्यार करी अब मैं चलती हूँ । सैमरे सिस्फ के बर्तन में यान दाल देती हूँ। भंप और पर रहची के बतने बनाे ये मेरा इटेह yht। इसमें डाल देती हूं हल्दी और यह मेरा राई का पाउडर मैं देखिए, मैं इस सिल्वरत टे पे प्यार करके रखी हूं, यह वाला देखिए यह थोड़ा दरदरा ही, दीजे, इसमें अच्छा बनता है। कास्मेरी मेर्स पाउडर मेरा डेर चम्मच है यह रंग के लिए देखने में अचार बहुत ही अच्छा होगा यूंकि यह मिर्स तो अल्रेडी जाल है मेरा और यह कलोंजी आती छोटी चम्मच है इसको मैं साबुती डालूंगी और यह सर्सुन का तेल 100 ग्राम के आसपास में रेकर दिippak क्वान कर सलीक्ट्स के चाएं अच्छे से अच्छे से अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के साथ हिए भांए के लिए या तया तो चलिए यह मेरा मैं इसको मिला ली हूं यह खाने के लिए तयार है अगर आप चाहे तो अब टेस्ट कर सकते हैं नहीं तो मैं इसे झालनगे शीशे के जार में और शीशेक बरतन मैं कि ऑगने इसे और से यह देखिए मैं इसे डाल ड़े हूँ आप बतन में तो यह तीन-चार दिन या पांच दिन एक सब्ता तक दूप लगा दीजे तो यह आराम से आपका छे मेना साल बर भी चल जाएगा कोई दिकत नहीं है और यह अचार बनके तयार है तो फ्रेंस आपको मेरा बनाया हुआ अचार यह जो भी मैं बनाती हूं वीडियो डालती हूं आपको कैसा लगता है कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट जरूर डालिएगा और आज का अचार आप लोग किस तरह बनाते हैं मिर्ची का यह भी अपना कोमेंट करके बताईएगा कि मेरा कैसा बना है और बनाके जरूर आप एक बार ट्राय कीजिए और देखने के लिए थेंक्यू फ्रेंस लग्यू और तो अब मैं इसमें सूती कपरे को ढखके और इसमें मेरा बड़ लगा ताकि इससे ना इसका पसजना यह बनके वापस से उसमें नहीं जाए हमेशा आप यह सूती कपड़ा ही उच कीजिएगा ड़कन तो बंद कभी मत कीजिएगा नहीं तो अचार खराब होने का डर रहता है हमेशा बना हुआ तो चलिए फ्रेंस मिलते हैं अगले वीडियो में थाजिए तो Leonardo अ बंच वद हमेशा घाए हिमरी ओनके जाए हमेशा है हमेशा है हमेशा पुल सुन्हीं बंद करेंसर क्क्यक्षा नहीं हुआ करेंस तो चलिए और में पार। यह, आद करेंसे अजास